Welcome to Lily artist fabric works. सबसे पहले हम देखेंगे आज की डिज़ाइन जिसको मैं पेंट करके आपको दिखाऊंगी। नेक्स्ट हम कलर देख लेते हैं जो मैं यूज़ करने वाली हूँ और ये है हमारा राउंड ब्रश। डिज़ाइन में सबसे पहले मैंने लीव को पेंट करना शुरू किया है। स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे कि किस तरीके से मैं पेंट कर रही हूँ। पेंट को अप्लाई करने का क्या तरीका है, ध्यान से देखिएगा। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं और आप पेंटिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये आपके Fabric Painting की जर्नी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आपको मेरा पेज मिल जाएगा Lily artist नाइन के नेम से। और अगर आप मेरे चैनल से पेंटिंग सीखते हैं और कोई भी डिज़ाइन पेंट करते हैं जिसे आप मुझे दिखाना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। आपका work as a subscriber work मैं शेयर करती हूँ कम्युनिटी पोस्ट पे, स्टोरी एंड हाइलाइट्स पे, तो ज़रूर शेयर करें। अच्छा, ये है हमारा कॉटन का Fabric वाइट जिस पे मैंने डिज़ाइन ड्रॉ कर ली थी। आप ट्रेस कर सकते हैं या तो केरोसिन ऑयल वाला प्रोसेस या फिर आप कार्बन से, जिस तरीके से आपको ज़्यादा कंफर्टेबल लगे आप डिज़ाइन को ट्रेस कर सकते हैं। ट्रेस करना नहीं आता कोई बात नहीं, उस पर भी मैंने वीडियो बना दी है। अगर आप Fabric Painting में न्यू है, बिगनर है, तो उसके लिए बिगनर्स प्लेलिस्ट ज़रूर देखिएगा। क्लास वन से मैंने उसमें आपको बेसिक से एडवांस तक की सारी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो मेंशन की है कि किस चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी और किस तरीके से आपको पेंट करना है। आप में से किसी का कमेंट आया था कि फ्रेम कैसे लगाएंगे, तो वो मैंने डिफरेंट डिफरेंट वीडियो में बताई है, बट एक मैंने स्पेसिफिक वीडियो बनाया था बहुत स्टार्टिंग में कि फ्रेम को कैसे लगाएं, फिर मैंने उसको प्राइवेट कर दिया था, बट आप लोग के कमेंट से मैंने उसको फिर से पब्लिक कर दिया, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और मैंने आपको बिगनर्स क्लास वन में भी फ्रेम को कैसे लगाएं ये दिखाया है। Fabric Painting हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लॉथ पे कर सकते हैं। सिल्क के लिए डिफरेंट पेंट आता है, तो Fabric Painting हम बेडशीट पे करते हैं। सूट आपने देखा होगा, पंजाबी स्टाइल सूट, या बहुत सारे आपने इंस्टाग्राम पे डिफरेंट डिफरेंट सूट देखे होंगे, तो वो इसी तरीके से पेंट किया जाता है। और अगर आप सीखना चाहते हैं सूट की पेंटिंग तो सूट पेंटिंग प्लेलिस्ट आप सर्च करें या चैनल को विज़िट करके प्लेलिस्ट सेक्शन से देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने आपको पेंट करके दिखाया है। तो आप देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से मैं बहुत ही ब्यूटीफुली लीफ को पेंट करते जा रही हूँ। आपको भी इसी तरीके से पेंट करना है। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन को पेंट होते देख सकें और इससे सीख सकें।
तो देखिए इसी तरीके से वन बाय वन मैं डिज़ाइन में जितनी भी हमारी लीव्स हैं उसको पेंट कर लूँगी। पेंटिंग का कलर मैं कौन सा यूज़ कर रही हूँ स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाया था। और उसके बाद अब देखिए मैं ये अपना छोटा वाला रोज़ पेंट करना शुरू कर रही हूँ। अब आपको ध्यान से देखना है कि मैं किस तरीके से बहुत ही ईज़िली ये ब्यूटीफुल सा रोज़ पेंट करने वाली हूँ, जिसका पैटर्न अभी तो आपको देख के बहुत ही कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, कुछ लोगों को टफ भी लग रहा होगा, बट आप जब स्टेप बाय स्टेप वीडियो देखेंगे ध्यान से कि किस तरीके से मैं पेंट कर रही हूँ और इसी तरीके से जब प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी बहुत ही ब्यूटीफुल सा रोज़ या कोई भी फ्लावर जो मैं पेंट करती हूँ, डिफरेंट डिफरेंट वीडियो में मैं डिफरेंट फ्लावर दिखाती हूँ, तो आप उसको देख के सीख सकते हैं और बहुत ही खूबसूरती से पेंट कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा पेंटिंग सिखाने का ये एफर्ट पसंद आता है, आप मेरे चैनल से कुछ भी अगर सीखते हैं, आपको ये हेल्पफुल लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें, क्योंकि शेयर करना बेस्ट तरीका है मुझे सपोर्ट करने का एज ए सब्सक्राइबर। अब आगे वीडियो में हम ध्यान से देखेंगे कि किस तरीके से मैं पेंट कर रही हूँ। कलर देखिए मैं बहुत ही बेसिक सा यूज़ कर रही हूँ, वाइट और पिंक का मैं शेड यूज़ कर रही हूँ। किस तरीके से बातों बातों में ही मैंने इतने सारे पेटल को पेंट कर दिया है। आगे देखेंगे कि किस तरीके से मैं पेंट करूँगी और आप भी जब ये वीडियो देखते हुए पेंट करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही आसानी से बहुत ही ज़बरदस्त पेंट करना आप सीख जाएंगे। बस इसमें आपको प्रैक्टिस पे थोड़ी मेहनत करनी होगी। और अगर आप ड्रॉ करना सीखना चाहते हैं तो मैंने फ्लावर ड्राइंग करके एक प्लेलिस्ट बना दी है जिसमें मैंने आपको फ्लावर और डिज़ाइन ड्रॉ करके दिखाई है, तो आप वो सारी वीडियोस देख के ड्रॉ करना भी सीख सकते हैं। यहाँ पे मैं एक पॉइंट जो है वो मेंशन करना चाहूँगी, स्पेशली मेंशन करना चाहूँगी कि किसी भी चीज़ में जो गेम चेंजर पॉइंट होता है वो प्रैक्टिस होती है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से कैसे प्रैक्टिस करते हैं पेंटिंग की। जिस तरीके से आप शेड को प्रैक्टिस करेंगे उसी तरीके से वो इनवॉलेंट्री तौर पे आप फिर बनाना शुरू कर देंगे। इसलिए मैं बोलती हूँ कि स्टार्टिंग में आप वीडियो देखते हुए प्रैक्टिस करें ताकि आप सही प्रैक्टिस करें और आपका जो हैंड है वो सही शेड्स पे सेट हो जाए। कभी-कभी क्या होता है, हम गलत आदत जो है उसको प्रैक्टिस कर लेते हैं और फिर उसको इम्प्रूव करने में बहुत ज़्यादा ही हमें मेहनत लगती है। अब देखिए आउटर लेयर जो है रोज़ की वो मैंने पेंट कर लिया है। अब मैं अंदर के पेटल को पेंट करना शुरू कर रही हूँ, इसलिए आप ध्यान से देखना है कि किस तरीके से मैं पेंट कर रही हूँ।
अब देखिए यहाँ पे हमारा रोज़ जो है वो पेंट हो चुका है, बट अब मैं इसमें दे रही हूँ, डिटेल्स डाल रही हूँ, शेड करूँगी, जो कि रियल गेम चेंजर होता है। जब आपकी डिज़ाइन कम्प्लीटली पेंट हो जाती है और आप उसको फिनिश करते हैं, उसमें डिटेल्स डालते हैं तो उसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। तो आप ध्यान से देखिए किस तरीके से मैं इसमें फिनिशिंग दे रही हूँ। तो ये है हमारा रोज़ जो पेंट होके बिल्कुल तैयार है। नेक्स्ट पार्ट में हम नेक्स्ट फ्लावर को पेंट करेंगे और फिर कंप्लीट डिज़ाइन का लुक देखेंगे। Stay tune, see you all in the part two.